लेखांकन सिद्धांतों की जब हम बात करते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ हम कुछ ऐसे सिद्धांतों, कुछ नियमों को साथ लेकर चलते हैं जिनके आधार पर हमको लेखा किया जाना है। तो क्या ये सिद्धांत अपरिवर्तनीय है? क्या इनमें संशोधन नामुमकिन है? ऐसा नहीं है। कुछ ऐसे सिद्धांत होते हैं जिनके आधार पर इनमें कुछ परिवर्तन किए जा सकते हैं, जिन्हें हम कह सकते हैं लेखांकन के परिवर्तनीय सिद्धांत, यानी यहाँ पर हम कुछ संशोधन या कुछ परिवर्तन कर सकते हैं। जैसे हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर आ, सारता को ध्यान में रखा जाए। सारता यानी महत्ता, महत्वपूर्ण। यहाँ ये बात कही जा सकती है कि उन्हीं तथ्यों का लेखा किया जाए जो उस व्यापार की जो प्रकृति है या उसका जो आकार प्रकार है उसकी दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण हो। कहीं लेखा करते समय ऐसे बहुत सी अनुचित चीज़ें या बहुत सी आ, ऐसी चीज़ें मत जुड़ जाएँ जो व्यवसाय से जिनका कोई लेना देना ही ना हो। तो इन सब दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर जो एक बिंदु शामिल किया गया सारता, जिसके अंतर्गत ये बताया गया कि जो व्यवसाय के दृष्टिकोण से बहुत बहुत महत्वपूर्ण तथ्य हो, बहुत महत्वपूर्ण सामग्री हो, उनका ही लेखा यहाँ पर किया जाना चाहिए। साथ ही ये भी ध्यान रखना चाहिए कि जो वित्तीय व्यवहारों को प्रदर्शित करते हो उस तरह के लेखों को इन, इनके अंतर्गत शामिल किया जाना चाहिए। दूसरी हम बात करें तो संगतता की। संगतता में ये भी मान लिया गया है कि वास्तव में ये जो लेखांकन का सिद्धांत है उनका जो आधार है वो लेखांकन की प्रथाएँ हैं, जिसके बारे में इसके पूर्व के अध्याय में हमने जाना था कि लेखांकन की कुछ अपनी प्रथाएँ हैं, तो उसको भी ध्यान में रखते हुए सिद्धांतों का पालन किया जाना चाहिए। तो प्रथाओं की अगर हम बात करें तो यहाँ हम देखते हैं कि सबसे पहले जो बात आती है वो आती है एकरूपता की प्रथा, जिसके अंतर्गत ये माना जाता है कि प्रारंभ से लेकर अंत तक व्यापार में लेखांकन की जिस पद्धति का पालन किया जा रहा हो उसमें एकरूपता होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि वर्ष भर हम जो लेखांकन की जो पद्धतियां हैं उसमें परिवर्तन करते रहें। अगर ऐसा होता है तो कहीं ना कहीं व्यवसाय की जो वास्तविक आर्थिक स्थिति है उसका पता लगाना मुश्किल हो जाएगा। या फिर अगर हम कहें तो गत वर्ष से चालू वर्ष और आने वाले वर्ष की जो क्या स्थिति है, इनका तुलनात्मक अध्ययन करना भी बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो यहाँ पर ये प्रथा कहती है कि आप जिस भी व्यवसाय व्यापार में जिस भी लेखांकन के जो अलग-अलग विधियां हैं उनको जब आप फॉलो करते हैं तो उनमें एकरूपता होनी ज़रूरी है।
दूसरी जो महत्वपूर्ण यहाँ पर जिस सिद्धांत को हम देखते हैं वो है रूढ़िवादिता का सिद्धांत। कहीं ना कहीं रूढ़िवादिता के सिद्धांत में ये मान लिया जाता है कि भविष्य में हानि मत हो, इसके लिए हम पहले से रिजर्व बना लें, कोष बना लें, फंड बना लें। तो यहाँ पर क्योंकि एक नेगेटिविटी को साथ में रखकर काम करते हैं, हानि ना हो उससे बचने को साथ में की धारणा को साथ में रखकर काम करते हैं, तो ये रूढ़िवादी प्रथा का भी इसके अंतर्गत पालन किया जाना भी जरूरी है ताकि भविष्य में होने वाली हानियों से कुछ हद तक बचा जा सके। तीसरी जब हम बात करते हैं, जो हमने पहले भी देखा सारता की, तो ये भी एक प्रकार के लेखांकन की प्रथा ही है। इसमें भी ये माना जाता है कि केवल उन्हीं तथ्यों का उल्लेख इसके अंतर्गत किया जाए जो वित्तीय हो या जो व्यवसाय की प्रकृति, उसके आकार प्रकार के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो। कई बार जब हम यहाँ पर महत्व की बात करते हैं तो बहुत से लेखे, बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कुछ दृष्टिकोण से तो महत्वपूर्ण है लेकिन कुछ दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण नहीं है, या कोई चीज़ किसी व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण है लेकिन वो दूसरे व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण नहीं है। तो इसका निर्धारण कैसे किया जाए कि सारता मतलब क्या, कौन सी चीज़ें महत्वपूर्ण है। तो इसके लिए व्यवसाय की प्रकृति क्या है, उसका आकार क्या है, उसकी पूंजीगत स्थिति क्या है, ओवरऑल हम कह सकते हैं कि पूरी आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए ही और व्यवसाय की जो प्रकृति है उसको ध्यान में रखते हुए ही उन विधियों का चयन किया जाना चाहिए जिनके आधार पर लेखे किए जाएंगे। उसके बाद जो प्रथा है वो कहती है यहाँ पर प्रकटीकरण की जो धारणा है वो महत्वपूर्ण होती है। जैसे हमने पहले भी देखा था, यहाँ पर भी हम देखते हैं कि प्रकटीकरण यानी कि पूर्ण प्रकटीकरण, क्या कितनी संपत्ति है व्यवसाय की, कितने दायित्व हैं, कितना लाभ हुआ किस वर्ष में, कितनी हानि हुई किस वर्ष में, और वास्तव में व्यवसाय की स्थिति क्या है। ऐसा एक्सपेक्ट किया जाता है, अपेक्षा की जाती है एक व्यवसायी के से कि वो पूर्ण रूप से अपनी आर्थिक स्थिति का सही सही ब्यौरा प्रस्तुत करें। विधि अनुरूपता भी एक महत्वपूर्ण प्रथा है, यानी कि जो लेखांकन के मानक तय कर दिए गए हैं, जो लेखांकन के सिद्धांत, मान्यताएं, अवधारणाएं, विधियां जो बना दी गई हैं, उन्हीं के आधार पर लेखांकन किया जाना चाहिए। तो यहाँ हम देख रहे थे कि संगतता के अंतर्गत जब लेखांकन की प्रथाओं को सिद्धांत का आधार मान लिया जाता है तो उसके अंदर हम कौन-कौन सी बातों को शामिल करते हैं। अब हम इसके तीसरे परिवर्तनीय सिद्धांत की बात करें तो यहाँ पर जो महत्वपूर्ण बात आती है वो होती है सतर्कता, यानी कि एक व्यवसायी इस भी सिद्धांत को पालन करते हुए साथ में चले कि वो सतर्क रहे। किससे सतर्क रहे? भविष्य में होने वाली हानियों से सतर्क रहे, ताकि अचानक से अगर कोई हानि हो जाए तो व्यवसाय पर बहुत ज़्यादा उसका प्रभाव ना पड़े या व्यवसाय की आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा डगमगा ना जाए। शायद यही कारण है कि कई बार जब हम प्रथाओं की बात करते हैं तो वहाँ पर हमने एक पॉइंट देखा था कि रूढ़िवादिता यानी कि कहीं ना कहीं हानि होगी, इस दृष्टिकोण को साथ में रख के आगे चलना है। तो यहाँ पर भी यही बात की जाती है कि ये प्रयास किया जाता है कि जो भविष्य में जो होने वाली हानियाँ हैं उनसे बचा जा सके। और यही कारण है कि हम आगे देखेंगे कि वास्तव में जब हम स्टॉक का मूल्यांकन करते हैं कि लास्ट में वर्ष के अंत में जो हमारे पास स्टॉक बचा हुआ है उसकी क्या स्थिति, उसकी कितनी वैल्यू है, तो हम देखते हैं कि उस बचे हुए माल का बाजार मूल्य क्या है, मतलब बाजार में वो कितने में बिकने को तैयार है, और हम उसको कंपेयर करते हैं लागत मूल्य से, यानी कि वास्तव में उसको बनाने में लागत कितनी आई है। इन दोनों को जब हम कंपेयर करते हैं तो हम देखते हैं कि दोनों में कम क्या है, और हमेशा बाजार मूल्य और लागत मूल्य दोनों में से जो मूल्य कम होता है उस पर हम इस क्लोजिंग स्टॉक के वैल्यूएशन करते हैं, ताकि भविष्य में अगर मान लीजिए ऐसी कोई परिस्थिति बनी कि उस अंतिम स्कंद का पर्याप्त मूल्य ना भी मिल पाया तो भी जो हानि है वो एक्सपेक्टेशन से बहुत ज़्यादा ना हो। दूसरी एक बात जो यहाँ पर की जाती है वो हम देनदारों पर संचिति बनाते हैं, डूबत ऋण संचिति का प्रावधान करते हैं। तो हमेशा जो हमारे देनदार हैं, यानी कि हमको जिनसे पैसा लेना है, ज़रूरी नहीं है कि वो सारे जो देनदार कहलाते हैं हमारे सारे के सारे वो पैसा हमको दे दें। कई बार हम भाप जाते हैं पिछली गतिविधियों को देखते हुए कि कुछ देनदार हमारे ऐसे हैं जो शायद अब पैसा ना दें, या हम कई बार उनको याद दिला चुके हैं लेकिन वो पैसा नहीं दे रहे हैं। तो ऐसे भी देनदार व्यवसाय में होते हैं, तो उस स्थिति का अंदाज़ा लगाते हुए पहले से ही एक डूबत ऋण संचय का निर्माण कर लिया जाए। हालांकि एग्जैक्ट हम पता नहीं लगा सकते कि कितने पैसे के डूब जाने की या ना मिलने की संभावना है, लेकिन एक पूर्वानुमान के आधार पर हमेशा व्यवसाय में डूबत ऋण संचिति का निर्माण किया जाना चाहिए। वैसे ही संभावित हानियों के लिए संचय, अब व्यवसाय है तो जिस तरह से लाभ को हम एक्सपेक्ट करते हैं वैसे ही हमको हानि को भी एक्सपेक्ट करना पड़ता है। बहुत सारी हानियां भी होंगी, उन हानियों से व्यवसाय की स्थिति ना खराब हो जाए, व्यवसाय बंद होने के कगार पर ना चला जाए, आकस्मिक हानियों से बचा जा सके, इन सब स्थितियों को देखते हुए हानियों के लिए पहले से एक रिजर्व या संचय बना लिया जाए। अब आइए देखते हैं कि इन लेखांकन सिद्धांतों की प्रकृति क्या है, किस तरह के हैं ये।
सबसे पहले इनकी प्रकृति की हम बात करें तो हम देखते हैं कि ये मार्गदर्शक प्रकृति की है, यानी कि एक तरीके से अगर देखा जाए तो ये वही सिद्धांत है जो किसी भी व्यापारिक व्यवहारों का लेखा करने के लिए व्यापारियों को एक मार्गदर्शन देते हैं, यानी कि इन्हीं नियमों, इन्हीं सिद्धांत को फॉलो करते हुए सभी व्यापारी अपनी लेखा पुस्तकों का निर्माण करते हैं, तो ये मार्गदर्शक के रूप में भी कार्य करते हैं। दूसरी इसकी प्रकृति की हम बात कहें तो ये स्वीकृत लेखांकन सिद्धांत है, यानी कि हम ये नहीं कह सकते कि ये सर्वमान्य है, सर्वव्यापक है, या हम ये भी नहीं कह सकते कि ये सभी प्रकार के व्यवसाय के लिए लागू होंगे, चाहे वो एकांकी व्यापार हो, चाहे साझेदारी व्यापार हो, चाहे कंपनी व्यापार। वास्तव में ये स्वीकृत सिद्धांत है, यानी सभी तरह के व्यापारों में जो इन सिद्धांतों में से जिन जिन बिंदुओं को स्वीकृत किया गया है उन बिंदुओं के आधार पर इनकी मान्यता है, उन बिंदुओं के आधार पर हम लेखांकन करते हैं। सभी तरह के व्यवसाय में ये सारे के सारे सिद्धांत स्वीकृत कर लिए जाए ऐसा नहीं कहा जा सकता।
AICPA के अनुसार सामान्यतः स्वीकृत लेखांकन सिद्धांत किसी समय इस विचार को व्यक्त करता है कि किन आर्थिक संसाधनों एवं उत्तरदायित्वों को संपत्ति एवं दायित्व के रूप में लिखा जाना चाहिए, इनके किन परिवर्तनों को लिखा जाना चाहिए, लेखाबद्ध संपत्तियों एवं दायित्वों तथा इसमें होने वाले परिवर्तनों को किस प्रकार मापा जाना चाहिए, कौन सी सूचना प्रकट की जानी चाहिए तथा इन्हें किस प्रकार प्रकट की जानी चाहिए और कौन से वित्तीय विवरण तैयार किए जाने चाहिए। लेखांकन सिद्धांत मनुष्यकृत है और ये अनुभव, तर्क और प्रयोग के आधार पर बनाए गए हैं। जब ये उपयोगी सिद्ध हो गए तब इन्हें लेखांकन सिद्धांत के रूप में स्वीकार कर लिया गया। ये सिद्धांत लोचप्रद है, दृढ़ नहीं है।
तीसरी इसकी हम प्रकृति की बात करें तो हम देखते हैं कि वास्तव में एक तकनीकी अवधारणा है। जब हम यहाँ बात करते हैं मूलभूत नियमों की, मान्यताओं की, प्रभाव की, कारणों की, तो कहीं ना कहीं ये अपने आप में कुछ ऐसे तकनीकों को धारण किए हुए हैं जिनके आधार पर हम इन मान्यताओं का निर्धारण करते हैं, हम उन नियमों या सिद्धांतों का निर्धारण करते हैं जिसके आधार पर हमको लेखांकन किया जाना है। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि लेखांकन के सिद्धांत वास्तव में एक तकनीकी अवधारणा का रूप लिए हुए हैं। इसी तरह इसकी एक प्रकृति ये भी है कि ये मनुष्यकृत है, मनुष्यों के द्वारा बनाई गई है, मनुष्य के द्वारा जानी गई, परखी गई, जांची गई और उसके बाद इसका निर्माण किया गया है।
ठीक इसी तरह हम कह सकते हैं कि लेखांकन के ये जो सिद्धांत है वो लोचप्रद है, फ्लेक्सिबल है। अन्य नियमों और सिद्धांतों की तरह इनको पूरा का पूरा एज it is apply करना, पूरा का पूरा नियमानुसार मान लेना ऐसा आवश्यक नहीं है। यही कारण है कि इसके पहले हमने देखा था कि लेखांकन के कुछ सिद्धांत ऐसे होते हैं जो प्रवर्तनीय होते हैं, यानी कि व्यापार के प्रकृति, उसकी आकार, उसके प्रकार के अनुसार इन सिद्धांतों में परिवर्तन भी किया जा सकता है। तो ये तो थे लेखांकन के सिद्धांतों की प्रकृति। अब आइए देखते हैं कि वास्तव में इनके विशेषताएं क्या है, कौन-कौन से विशेषताओं को धारण किए गए हैं। एक्चुअली देखा जाए तो जो इनकी प्रकृति है उनके आधार पर हम उसे ही उसकी विशेषताएं कह सकते हैं। जैसे विशेषताओं की अगर हम बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि ये मनुष्यकृत सिद्धांत है, जैसे कि हमने प्रकृति में देखा मनुष्य ने अपने ज्ञान, तर्क, बुद्धि, विवेक इन सब के आधार पर इन सिद्धांतों का निर्माण किया है। इसी तरह इसकी एक विशेषता ये भी है कि ये अपने आप में तीन तत्वों को मान्यता देते हैं। कौन-कौन से तीन तत्वों को? औचित्य, उद्देश्यपूर्णता और व्यवहारिकता। औचित्यपूर्ण होने चाहिए, यानी कि उन नियमों, उन सिद्धांतों को ही इसके अंतर्गत शामिल किया जाए जिनका कोई ना कोई वास्तविक औचित्य होता है, जो महत्वपूर्ण होते हैं। हमने पहले भी देखा कि उन सिद्धांतों को इसमें शामिल किया जाए जो काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। जो महत्वपूर्ण नहीं है या व्यापार की दृष्टि से, उसकी प्रकृति आकार की दृष्टि से, उनको इसमें शामिल ना किया जाए। दूसरा, इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि उद्देश्यपूर्णता, यानी किसी न किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए इन सिद्धांतों को बनाया गया है। तीसरा हम देखते हैं व्यवहारिकता, केवल सैद्धांतिक न हो ऐसे ही सिद्धांतों का चयन किया जाए जिन्हें व्यवहारिक रूप में प्रयोग में लाया जा सके। वैसे ही इसकी विशेषताओं के बारे में हम देखते हैं कि इसमें प्रगतिशीलता है। आ, हमेशा आ, हम देखते हैं कि ये जो सिद्धांत है ये पिछले कई वर्षों से चले आ रहे हैं। धीरे धीरे व्यवसाय के प्रकृति या उसके आकार के अनुसार इनके रूप में थोड़ा बहुत परिवर्तन होता है, लेकिन ये काफ़ी लंबे समय तक चले आ, आ रहे हैं और ऐसे हमारी धारणा भी बनी हुई है कि इन्हीं सिद्धांतों का पालन हम आगे आने वाले समय में भी करते रहेंगे। ठीक इसी प्रकार इसकी एक विशेषता ये भी है कि इस तरह के सिद्धांतों के लिए किसी प्रकार की किसी विस्तृत सूची का अभाव है। कोई ऐसे लिस्ट नहीं है जिसमें हम बिंदुवार कह सके कि ये सारे जो है ये लेखांकन के सिद्धांत हैं, इन सबको फॉलो करते हुए हमको लेखांकन करना है। तो इस प्रकार की किस कोई भी सूची बनी नहीं है। इसी प्रकार इसकी एक विशेषता ये है कि इनमें जो सिद्धांतों का प्रयोग किया जाता है उसमें काफ़ी अंतर होता है। जो जितने भी व्यवसायी, व्यापारी या उद्यमी हैं वो अपनी व्यवसाय की प्रकृति के अनुसार कुछ निश्चित सिद्धांतों का इसमें से चयन कर लेते हैं। जैसे कि हमने पहले भी जाना कि सर्वमान्य नहीं है, जरूरी नहीं है कि हर कोई इन सिद्धांतों का पालन करते हुए ही लेखांकन करे। तो डिपेंड करता है कि कौन से व्यापारी किस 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 तरह के सिद्धांतों का चयन करते हुए लेखे करते हैं।
तो इस पूरे अध्याय में हमने देखा कि लेखांकन के जो सिद्धांत होते हैं वो क्यों हमारे लिए महत्वपूर्ण है, किन किन बातों का उल्लेख इन सिद्धांतों के अंतर्गत किया जाता है और किस प्रकार इन सिद्धांतों को फॉलो करते हुए, इनका अनुकरण करते हुए हम व्यापार व्यवहार में लेखे बनाते हैं।